हमारी ज़्यादातर बीमारियों का कारण हमारे पेट से संबंधित रहता है। तो फ्रेंड्स, यदि हमारा पेट फूलने लग जाता है, पेट की साइज़ बढ़ती है, तो हो सकता है अंदर ही अंदर कोई प्रॉब्लम चल रही हो। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि पेट फूलने के छह मेन कारण क्या-क्या हो सकते हैं और यदि उन कारणों का आप सही समय पर इलाज कराते हैं तो कई बीमारियों होने से अपने आप को बचा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Sushila और बहुत-बहुत स्वागत करती हूं आपका अपने YouTube channel Times of Ayurveda में। तो सीधी बात करते हैं कि पेट फूलने के छह कारण क्या हैं। तो उनमें पहला कारण आता है आपके शरीर के अंदर फैट का डिपोजिशन होने लग जाता है, यानी आपके शरीर में मेद बढ़ने लग जाती है। तो ये मेद पेट के साथ-साथ आपके शरीर के बाकी हिस्सों पर भी बढ़ी हुई दिखाई देगी, जैसे आपके गर्दन पर, थाइस पर। तो ऑल ओवर यदि आपका मोटापा बढ़ रहा है तो आपका पेट भी फूला हुआ दिखाई देगा। तो नेक्स्ट जो सेकंड कारण आता है वो ये है कि आपके पेट के अंदर गैस बनने लग जाती है या वायु का संचय होने लग जाता है। तो ये गैस आपके आंतों के अंदर बनेगी तो उसके कारण आपका पेट धीरे-धीरे फूलने लग जाता है। तो यदि आपके पेट के अंदर गैस बन रही है तो आपका पेट खींचा हुआ नज़र आएगा। आप लेटकर अगर आपके पेट पर अंगुली से आवाज़ करते हैं तो एक ढोलकी से आवाज़ आने लग जाती है। तो हो सकता है कि आपके पेट में कहीं ना कहीं गैस बनना स्टार्ट हो गई है, तो आप इसका भी सही समय पर इलाज करवा सकते हैं। और जो अब आता है थर्ड कारण, तीसरा जो कारण है वो ये है कि आपके पेट के अंदर जो आपकी एब्डोमिनल कैविटी है उसके अंदर पानी का संचय होने लग जाता है, जिसे एसाइटिस बोला जाता है। ये एक तरीके की सीवियर कंडीशन होती है, तो आप इसको समी-, सही समय पर यदि डॉक्टर को दिखाएंगे तो आपको बता सकते हैं कि आपको एसाइटिस है और आप इसका सही प्रॉपर ट्रीटमेंट भी लेके इसको क्योर कर सकते हैं। अब आता है फोर्थ कारण। जो चौथा कारण है उसको मेन कारण बताया गया है और ये अक्सर ज़्यादातर लोगों के अंदर यही कारण देखा जाता है पेट फूलने का, वो है कि क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन। आपको लगातार काफ़ी समय से कब्ज़ की समस्या रह रही है, जिसके अंदर आपका मल जो होता है वो संचय होने लग जाता है, एक तरीके से आंतों में डिपॉजिट होने लग जाता है, उसके कारण भी आपके पेट फूलने लग जाता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि कब्ज़ के साथ-साथ आपको भूख के अंदर कमी होने लग जाएगी, भूख खाना खाने का मन नहीं करेगा, आपका सर दर्द होने लग जाएगा, आपके अंदर सुस्ती है, बेचैनी बनी रहेगी, आपके एक तरीके से इंडाइजेशन हो जाता है। तो वो आपका पेट फूलने का यदि कारण रहता है और आप उसका सही समय पर इलाज करवा लेते हैं तो आप कई बीमारियां होने से अपने आप को बचा सकते हैं। अब आप बात आती है पांचवें कारण पर। तो जो पांचवा कारण रहता है वो ये है कि यदि आपके लीवर के अंदर कहीं प्रॉब्लम है, लीवर इनलार्जमेंट की प्रॉब्लम है, स्प्लिन के अंदर कोई प्रॉब्लम है, या फिर आपके यूट्रस बच्चेदानी में कई बार गांठ बनने लग जाती है या पेट में कोई गांठ बन रही है तो भी आपका पेट फूला हुआ रह सकता है। आपको आईबीएस की प्रॉब्लम रहती है या आपके गट के जो बैक्टीरिया, कुछ ऐसी ऑटोइम्यून डिजीज़ होती हैं जिसके कारण बहुत सेंसिटिव हो जाती हैं, तो भी आपका पेट फूलने लग जाता है, पेट की साइज बढ़ने लग जाती है। तो आप नज़दीकी डॉक्टर को दिखाकर इसका कारण पता कर सकते हैं और इसका सही समय पर इलाज लेके बीमारियों से अपने आप को बचा सकते हैं।
सिक्स्थ जो कारण आता है वो ये है कि यदि आपके पेट में कैंसर बन रहा है, किसी भी पार्ट के अंदर कैंसर डेवलप हो रहा है, तो आपके पेट फूलने लग जाता है, पेट की साइज बढ़ने लग जाती है। तो फ्रेंड्स, समय रहते आपको अपने पेट का ध्यान रखना है और उसमें कुछ भी चेंजेस आते हैं तो नज़दीकी डॉक्टर को दिखाइए और कोई बीमारियां जो है उनको, उनके होने से आप अपने आप को सही समय पर बचा सकते हैं। तो यदि ये जानकारी अच्छी लगी तो दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नई नई जानकारी और वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.